Students, last video में यानी कि लेक्चर नंबर ट्वेंटी में हमने ऑयलर्स या फिर कॉची होमोजीनियस टाइप इक्वेशन क्या होती है ये पढ़ा था और उसको सॉल्व कैसे करते हैं ये भी सीखा था। तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम एक और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कॉची होमोजीनियस टाइप पर बेस्ड होगा। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारे पास एक डिफरेंशियल इक्वेशन गिवन है और हमें इसका सॉल्यूशन निकालना है। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम ये चेक करते हैं क्या ये इक्वेशन कॉची होमोजीनियस टाइप है या नहीं है। तो स्टूडेंट्स, उसके लिए हम क्या चेक करते थे, हम डेरिवेटिव्स वाली टर्म देखते हैं। तो स्टूडेंट, सबसे पहले हम फर्स्ट टर्म को देखते हैं। यहाँ पर जो डेरिवेटिव का ऑर्डर है वो क्या है, टू। तो students, Cauchy homogeneous type equation के लिए जो x की पावर है वो क्या होनी चाहिए, टू। स्टूडेंट्स, ये मैंने आपको लेक्चर नंबर ट्वेंटी में बताया था कि कॉची होमोजीनियस टाइप की इक्वेशन के लिए क्या होना चाहिए, जो भी डेरिवेटिव का ऑर्डर होता है वही साथ में x की पावर होनी चाहिए। तो यहाँ पे डेरिवेटिव का ऑर्डर क्या है, टू। तो यहाँ पे x की पावर क्या होनी चाहिए थी, टू। लेकिन यहाँ पे क्या गिवन है, x की पावर थ्री, तो यानी कि एक x एक्स्ट्रा है। नाउ स्टूडेंट्स, अब हम नेक्स्ट टर्म को देखते हैं। तो नेक्स्ट टर्म के अंदर जो डेरिवेटिव का ऑर्डर है वो क्या है, वन। तो यहाँ पे हमारे पास क्या होना चाहिए था, x raise to power one, लेकिन क्या गिवन है, x raise to power two. तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर भी हमारे पास एक x एक्स्ट्रा गिवन है। तो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को हम कॉची होमोजीनियस टाइप में कन्वर्ट करेंगे। और वो कैसे करेंगे, हम क्या करेंगे, इस पूरी इक्वेशन को x से डिवाइड कर देंगे। तो स्टूडेंट्स, जब हम x से डिवाइड करेंगे इक्वेशन वन को तो हमारे पास क्या आ जाएगा, x raise to power two d square y by d x square, then plus जब हम सेकंड टर्म को x से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, x raise to power one, then we have three x into d y by d x, then plus जब हम इस वाली टर्म को x से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, x कैंसिल आउट हो जाएगा और हमारे पास क्या बच जाएगा, खाली y, then is equal to sine of log x divided by x. Students, इस वाली इक्वेशन को हम टू से डिनोट कर लेते हैं। नाउ स्टूडेंट्स, अब हम ये चेक करते हैं क्या ये इक्वेशन अब कॉची होमोजीनियस टाइप है या नहीं है। तो स्टूडेंट, फर्स्ट टर्म के अंदर जो डेरिवेटिव का ऑर्डर है वो क्या है, टू, और जो x की पावर है वो भी क्या है, टू। ऐसे ही स्टूडेंट्स, जो हमारी नेक्स्ट टर्म है उसमें जो डेरिवेटिव का ऑर्डर है वो क्या है, वन, और जो x की पावर है वो भी क्या है, वन। और जो हमारी थर्ड टर्म है इसके अंदर कोई डेरिवेटिव नहीं है तो इसीलिए x भी नहीं है। तो इसीलिए स्टूडेंट्स, अब हम ये कह सकते हैं जो ये इक्वेशन नंबर टू है अब ये किस टाइप की है, कॉची होमोजीनियस टाइप की इक्वेशन है।
नाउ स्टूडेंट्स अब हम क्या करेंगे, हम इक्वेशन नंबर टू को सॉल्व करेंगे और जो सॉल्यूशन इक्वेशन टू का होगा वही सॉल्यूशन इक्वेशन वन का हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स अब हम इसे सॉल्व करते हैं। तो स्टूडेंट्स जो हमारा फर्स्ट स्टेप होता था कॉची होमोजीनियस टाइप की इक्वेशन को सॉल्व करने का, उसमें हम क्या करते थे, हम मानते थे लेट जो हमारा एक्स वेरिएबल होता है उसको हम मानते थे e raise to power z, और जो कैपिटल डी होता है यानी कि डिफरेंशियल ऑपरेटर होता है उसको हम क्या मानते थे, d by d z. Students मैंने आपको ये बताया था जो वेरिएबल हम यहाँ पे एक्सपोनेंशियल की पावर में लेते हैं वही सेम वेरिएबल हमें यहाँ पे लेना है। उसके बाद स्टूडेंट्स हम क्या करते थे, जो ये गिवन इक्वेशन होती थी इसको हम कैपिटल डी की टर्म्स में लिखते थे। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर जो फर्स्ट टर्म है वो क्या है, x square into d square y by d x square. तो स्टूडेंट्स ये किसके इक्वल होता था, हम पहले क्या लिखेंगे, x square into d square y by d x square. तो स्टूडेंट्स इसको हम कैपिटल डी की टर्म्स में कैसे लिखते थे, यहाँ पर जो पावर है वो क्या है, टू, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, d into d minus one into में वाई। स्टूडेंट्स ये चीज़ हम ऑलरेडी लेक्चर नंबर ट्वेंटी में पढ़ चुके हैं। अगर यहाँ पे पावर टू है तो हमें कहाँ तक लेना है फैक्टर, डी माइनस वन तक। नाउ स्टूडेंट्स जो नेक्स्ट टर्म है इस इक्वेशन की वो क्या है, x into d y by d x. तो स्टूडेंट्स जो x into d y by d x है वो किसके इक्वल लेते थे हम, कैपिटल डी इंटू में वाई के इक्वल। नाउ स्टूडेंट्स अब हम नेक्स्ट क्या करेंगे, ये जो सारी वैल्यूज़ हमने लिखी है ये इस गिवन इक्वेशन में सब्सटीट्यूट कर देंगे। तो स्टूडेंट्स जब हम सब्सटीट्यूट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, जो ये फर्स्ट टर्म है वो किसके इक्वल है, d into d minus one into y. तो हमारे पास क्या आ जाएगा, d into d minus one into में वाई, देन प्लस जो ये थ्री है स्टूडेंट्स कांस्टेंट है इसको हम एज इट इज़ लिख देंगे, और जो x into d y by d x है ये किसके इक्वल है, डी वाई के इक्वल है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, into d y, then plus y is equal to, जो राइट हैंड साइड है वहाँ पर क्या गिवन है students, sine of log x. तो स्टूडेंट्स जो x की वैल्यू है वो किसके इक्वल है, e raise to power z के। जो x की वैल्यू है स्टूडेंट्स वो किसके इक्वल है, e raise to power z के। तो जो log x होगा वो किसके इक्वल हो जाएगा स्टूडेंट्स, z के। तो स्टूडेंट्स जो log x है वो किसके इक्वल है, z के। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, साइन ऑफ z।
then divided by x, और जो x है वो किसके इक्वल है, e raise to power z के। तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, e raise to power z। तो स्टूडेंट्स इस वाली इक्वेशन को हम फर्दर सिंप्लीफाई करके लिखेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, जब हम फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, d into d into y. तो यहाँ पे क्या आ गया, d square y, then minus, जब हम d को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, minus d, then minus d into y. तो यहाँ पे क्या आ गया, minus d y, then plus three d y, then plus y equal to sine of z. और स्टूडेंट्स जो ये e raise to power z है डिनोमिनेटर में, इसको जब हम न्यूमरेटर में लेके जाएंगे तो क्या आ जाएगा, e raise to power minus z. Now students इस इक्वेशन को हम फर्दर कैसे लिख सकते हैं, this is equal to d square y, then we have minus d y plus three d y, तो ये क्या बन गया, plus two d y, then plus y is equal to sine z into e raise to power minus z. इसको हम फर्दर कैसे लिख सकते हैं students, d square plus two d plus one, और ब्रैकेट के बाहर हम क्या कॉमन ले लेंगे, y. This is equal to sine z into e raise to power minus z. Now students जो गिवन इक्वेशन थी वो कैपिटल डी की टर्म्स में हमारे पास ये वाली इक्वेशन आ गई। अब हम इस वाली इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। तो स्टूडेंट्स अब हम इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे और इसको हम डिनोट कर लेते हैं इक्वेशन नंबर थ्री से। तो स्टूडेंट्स किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन का जो सॉल्यूशन होता है वो किसके इक्वल होता है, complementary function plus particular integral. तो स्टूडेंट्स सबसे पहले अब हम निकालते हैं कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन। तो स्टूडेंट्स कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन को निकालने के लिए जो फर्स्ट स्टेप होता है वो क्या होता है, हमें ऑक्सिलरी इक्वेशन निकालनी होती है। तो जो ऑक्सिलरी इक्वेशन होगी स्टूडेंट्स वो क्या हो जाएगी, हम क्या करेंगे, कैपिटल डी को स्मॉल एम से रिप्लेस कर देंगे। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, m square plus two m plus one equal to zero. Next हम क्या करेंगे, हम इस इक्वेशन के रूट्स निकालेंगे। तो स्टूडेंट्स इस वाली इक्वेशन को हम कैसे करके लिख सकते हैं, हम ऐसे लिख सकते हैं ना, m plus one whole square equal to zero. Now students यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, m plus one whole square equal to zero. तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, एम प्लस वन इंटू में m plus one equal to zero. तो स्टूडेंट्स जो ये फर्स्ट फैक्टर है यहाँ से क्या वैल्यू आ जाएगी, जो फर्स्ट वैल्यू होगी एम की वो क्या आ जाएगी, माइनस वन। और जो ये सेकंड फैक्टर है यहाँ से हमारे पास सेकंड एम की वैल्यू आ जाएगी, यानी कि एम टू की वैल्यू आ जाएगी, और वो भी क्या आ जाएगी, माइनस वन।
तो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने दोनों रूट्स की वैल्यू निकाल ली, जो दोनों रूट्स है वो क्या आए है, माइनस वन, और दोनों वैल्यूज़ क्या है, रियल नंबर्स है। तो स्टूडेंट्स ये कौन सा केस हो गया, when the roots are real and repeated. यहाँ पे रूट्स क्या है, रिपीट हो रहे हैं। तो स्टूडेंट्स इस केस में हम कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन कैसे लिखते थे, यहाँ पर जो रूट्स है कितनी बार रिपीट हो रहे हैं, दो बार। तो हम क्या करेंगे, ब्रैकेट के अंदर दो कांस्टेंट लिख देंगे, C one plus C two. उसके बाद जो फर्स्ट कांस्टेंट है उसको हम एज इट इज़ छोड़ देंगे और जो सेकंड कांस्टेंट है स्टूडेंट्स उसको हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ पे z से। स्टूडेंट्स यहाँ पर ध्यान रखना, हम z से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे हम x से मल्टीप्लाई नहीं कर रहे, क्योंकि जो अब इक्वेशन है हमारी वो कौन से वेरिएबल में है, z के अंदर है, तो इसीलिए हमें z से मल्टीप्लाई करना है। Then into e raise to power, जो रूट की वैल्यू है वो क्या है, minus one, so minus one into z, तो क्या आ जाएगा, माइनस जेड। तो स्टूडेंट्स ये आ गया हमारा कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन। नेक्स्ट हम निकालेंगे पर्टिकुलर इंटीग्रल। नाउ स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन लिख लिया जो जस्ट अभी हमने निकाला था। नेक्स्ट हम निकालेंगे पर्टिकुलर इंटीग्रल। तो जो पी आई होगा स्टूडेंट्स वो किसके इक्वल हो जाएगा, वन डिवाइडेड बाय, उसके बाद जो ये ब्रैकेट के अंदर जो डी का एक्सप्रेशन है हम वो लिखते हैं, वो क्या है, d square plus two d plus one. तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, d square plus two d plus one. और जो ये फंक्शन है हमारा राइट हैंड साइड पे वो किसके इक्वल है, साइन ऑफ जेड इंटू में e raise to power minus z. Now students इसको हम फर्दर कैसे लिख सकते हैं, जो ये डिनोमिनेटर में एक्सप्रेशन है स्टूडेंट्स इसको हम कैसे लिख सकते हैं, डी प्लस वन का होल स्क्वायर, और जो ये फंक्शन है इसको हम एज इट इज़ लिख देंगे। तो स्टूडेंट्स अब आगे बढ़ने से पहले हम ये देखते हैं कि जो ये फंक्शन है हमारे पास वो किस टाइप का है। तो इसके अंदर स्टूडेंट्स हम देख सकते हैं दो फंक्शंस मल्टीप्लाई में है, जिसमें से एक फंक्शन क्या है, एक्सपोनेंशियल टाइप का है। तो स्टूडेंट्स हमने लेक्चर नंबर थर्टीन और फोर्टीन में पढ़ा था कि जब भी हमारे पास दो फंक्शंस मल्टीप्लाई में होते हैं जिसमें से एक फंक्शन एक्सपोनेंशियल टाइप का होता है, तो उस केस में हम पी आई निकालने के लिए क्या करते थे, डी को रिप्लेस करते थे डी प्लस ए से, और जो ए होता है वो क्या होता है, जो एक्सपोनेंशियल की पावर में एक्स का कोफिशिएंट होता है वो होता है ए। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमारे पास दो फंक्शंस मल्टीप्लाई में है, जिसमें से एक फंक्शन क्या है, एक्सपोनेंशियल टाइप है, और जो ए की वैल्यू है स्टूडेंट्स वो क्या है यहाँ पे, माइनस वन। तो स्टूडेंट्स इस केस में हम क्या करेंगे, डी को रिप्लेस करेंगे डी माइनस वन से। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, जहाँ पर भी डी होगा वहाँ पे हम क्या लिख देंगे, डी माइनस वन। और स्टूडेंट्स हम एक चीज़ और करते थे, जो ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन होता है नेक्स्ट स्टेप में क्या करते हैं, हम इसको लेफ्ट साइड में शिफ्ट कर देते हैं।
तो स्टूडेंट्स हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, जो ये e raise to power minus z है इसको हम लेफ्ट में लिख देंगे सबसे पहले, then into one divided by, अब क्या करेंगे, d की जगह पे क्या लिख देंगे, d माइनस वन। तो हमारे पास क्या आ जाएगा students, d minus one plus one का होल स्क्वायर, और जो फंक्शन बच गया हमारे पास वो क्या बच गया, साइन ऑफ z। तो यहाँ पे हम लिख देंगे साइन ऑफ z। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट स्टेप में क्या आ जाएगा, e raise to power minus z as it is, then one divided by, जो ये माइनस वन प्लस वन है ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बच जाएगा, खाली डी स्क्वायर। तो डिनोमिनेटर में क्या आ गया students, d square, then into sine of z. Now students अब डिनोमिनेटर में हमारे पास क्या बच गया, डी स्क्वायर। तो डी स्क्वायर का मतलब स्टूडेंट्स मैंने क्या बताया था, वन बाय डी का मतलब क्या होता है, हमें इंटीग्रेशन करना होता है। और ऐसे ही students one by d square का मतलब क्या होता है, हमें डबल इंटीग्रेशन करना होता है। तो स्टूडेंट्स अब हमें क्या करना है, बेसिकली हमें साइन ऑफ जेड का दो बार इंटीग्रेशन करना है। तो नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा students, e raise to power minus z को हम एज इट इज़ लिख देंगे, देन वन बाय डी और ब्रैकेट के अंदर हम ऐसे करके लिख देंगे वन बाय डी इंटू में साइन ऑफ जेड। जो ये डी स्क्वायर था स्टूडेंट्स, इसको हमने क्या किया, एक डी हमने ब्रैकेट के बाहर लिख दिया और एक डी हमने ब्रैकेट के अंदर लिख दिया। नाउ स्टूडेंट्स अब हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, हम सबसे पहले इस वाले ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। तो वन बाय डी का मतलब स्टूडेंट्स हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है साइन जेड का। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या आ जाएगा students, e raise to power minus z as it is, then one by d bracket के बाहर एज इट इज़ और ब्रैकेट के अंदर क्या आ जाएगा, साइन जेड का integration which is equal to minus of cos z. Now students next step किसके इक्वल हो जाएगा, e raise to power minus z को एज इट इज़ लिख देंगे और क्या है हमारे पास one by d of minus of cos z, यानी कि वन बाई डी का मतलब इंटीग्रेशन, हमें माइनस कॉस जेड का इंटीग्रेशन लिखना है। तो वो किसके इक्वल हो जाएगा students, minus of sine z के इक्वल। तो स्टूडेंट्स ये किसके इक्वल आ गया, this is equal to minus e raise to power minus z into में sine of z. Now students अब हम देख सकते हैं इस वाली टर्म के अंदर से जो कैपिटल डी है वो हट चुका है, तो इसका मतलब यही हमारा पर्टिकुलर इंटीग्रल हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स जो इक्वेशन नंबर थ्री थी उसका हमने कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन भी निकाल लिया और पर्टिकुलर इंटीग्रल भी निकाल लिया। तो जो सॉल्यूशन होगा यानी कि जो y की वैल्यू होगी उसको हम कैसे करके लिखेंगे, complementary function plus particular integral.
तो स्टूडेंट्स जो सॉल्यूशन होगा उसको हम कैसे लिखेंगे, solution is y is equal to, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सी एफ की वैल्यू लिख देंगे, वो किसके इक्वल है, C one plus C two z then into e raise to power minus z, और इसमें हम प्लस कर देंगे पी आई की वैल्यू, वो क्या है, minus e raise to power minus z into में साइन ऑफ जेड। तो स्टूडेंट्स ये हमारा सॉल्यूशन आ गया, लेकिन हमें इसके बाद एक स्टेप और करना पड़ता है स्टूडेंट्स। जो ये आंसर आया है हमारा वो किस वेरिएबल में आया है, z वेरिएबल में, लेकिन हमें हमेशा अपना आंसर किस वेरिएबल में देना है, x में। तो स्टूडेंट्स अब हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, जहाँ पर भी z है उसकी जगह पर हम क्या लिख देंगे, log x, क्योंकि स्टार्टिंग में जो हमने अज्यूम किया था वो क्या अज्यूम किया था, x is equal to e raise to power z, तो z की क्या वैल्यू हो जाती है, log x। तो स्टूडेंट्स जहाँ पर भी z है वहाँ पर हम क्या लिख देंगे, log x। तो स्टूडेंट्स जो हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा वो क्या होगा, y is equal to c one plus c two into z, z की जगह पे क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, log x। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, log of x, then e raise to power minus of z। तो e raise to power minus z students किसके इक्वल होगा, जब e raise to power z x के इक्वल है तो e raise to power minus z किसके इक्वल होगा, वन बाई एक्स के। तो जो e raise to power minus z है स्टूडेंट्स वो किसके इक्वल हो गया, वन बाई एक्स के। Then we have minus of e raise to power minus z, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, minus of one by x, जो ये e raise to power minus z था इसकी जगह पे क्या लिख दिया, one by x, then into sine of z, तो क्या आ जाएगा, साइन ऑफ z, z की क्या वैल्यू है स्टूडेंट्स, लॉग एक्स, तो यहाँ पे हम लिख देंगे लॉग एक्स। तो स्टूडेंट्स ये जो सॉल्यूशन आया है वो एक्स वेरिएबल की टर्म्स में आ गया। So this is the final solution for the given LINEAR DIFFERENTIAL EQUATION 1। So I hope students इस क्वेश्चन के साथ आपको ये समझ में आ गया होगा कि जब भी Cauchy's Homogeneous Type का क्वेश्चन आता है तो हमें कैसे सॉल्व करना है। बट स्टिल अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट या ईमेल करके पूछ सकते हैं।
स्टूडेंट्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी then please like, comment, share and subscribe my YouTube channel. Thank you.